आइए आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में, देखिए और सीखे the knitting channel में। तो मैं आप सबके लिए एक बेबी booties लेके आई हूँ सिलाइयों से। तो देखिए मैं दोनों पट्टी बना के रखी हूँ। तो इसे किस तरह से बनाना है मैं आपको बता देती हूँ। ऐसे तो बहुत साधारण दोनों साइड से मैंने इसे उल्टा उल्टा बनाया है या फिर सीधा सीधा भी दोनों साइड से बना सकती है। तो टोटल मैंने यहाँ पे बीस धारियाँ हैं, यानी चालीस लाइनें मैंने सीधी उल्टी करते हुए इसे बनाया है। तो चलिए एक बार दिखा देती हूँ आपको कि किस तरह से बनाना है हमें। सबसे पहले हम यहाँ पे फंदे ले लेंगे। मैंने यहाँ तीस फंदों से इसे शुरू किया हुआ है। तो इस तरह से पहले हम फंदे ले लेंगे, ऐसे लेंगे हम। दोनों उंगलियों के बीच में इस तरह से फंदे को पकड़ना है हमें। एक बार अंगूठे वाले फंदे को लेना है, एक बार उंगली वाले, इस तरह से लेना है। इसी तरह से करते हुए हम तीस फंदे डाल लेंगे, यानी थर्टी फंदे हमें डालने हैं इसमें। चलिए तो इसी तरह से करते हुए हम थर्टी फंदे डाल लेते हैं, उसके बाद आगे दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे हमने टोटल थर्टी फंदे डाल लिए हैं। अब देखिए किस तरह से बुनना है। पहला फंदा हम उतार लेंगे, धागे को उस पार करेंगे और यहाँ से जितने भी फंदे हैं सभी को सीधा सीधा बनाते हुए हम कंप्लीट करेंगे। सारे फंदे को सीधा सीधा बना लेंगे। अब हम आ गए सिलाई की दूसरी साइड, तो इसे भी हम सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो पहला फंदा हम उतार लेंगे, धागे को उस और ले जाएँगे और सारे फंदे को हम सीधे सीधे बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। तो इसी तरह हमें चालीस लाइनें बनानी है सीधी उल्टी मिला के। अगर धारियाँ गिनते हैं तो बीस धारियाँ आएगी आपकी। तो इसी तरह से बनाते हुए हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो चलिए अभी समझ में आ गया है आपको। अब सिलने का क्या तरीका है मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसी तरह से बनाते हुए कंप्लीट करना है आपको। इसे सिलने का तरीका क्या है, तो पहले सबसे पहले देखिए हम ये दो कोने पकड़ेंगे इस तरह से, यहाँ से सिलाई करना शुरू करेंगे और इस कोने तक हम सिलेंगे। फिर यहाँ सिलने के बाद फिर हम क्या करेंगे, ये ले लेंगे ये भाग इस तरह से, यानी दो को हम इस तरह से रखेंगे, दो कोने को आपस में ऐसे रखना है, ये कोने को वापस से हम यहाँ लगाएंगे, यानी लिफाफे की तरह बन जाना चाहिए हमारा, और एक खुला भाग छोड़ देंगे हम। तो चलिए इस तरह से सिलना है। पहले यहाँ से सिलना सिलना शुरू करेंगे, ये दो कोने को सिलेंगे पहले, उसके बाद फिर ये तीसरा कोना इस तरह से हम सिल लेंगे। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं पहले, फिर से देख लीजिए एक बार, आपस में इन दो चार कोने हैं हमारे पास, इन दो को हम इस आपस में इस तरह से रखेंगे, फिर नीचे का छोर ऊपर में नीचे मिलाते हुए ऊपर करेंगे इसे। तो इस तरह से लिफाफे की तरह बन गया। एक भाग इस तरह से छोड़ देना है हमें। अब यहाँ से सिलना शुरू करते हैं, यहाँ से सिलना शुरू करेंगे।
तो यहाँ से यहाँ तक सिल लेते हैं पहले। तो देखिए हमने इस तरह से यहाँ से नीचे से यहाँ तक सिल लिया और धागे को ऊपर ले आए। अब कोई भी इस, इस तरह से ये कोने यहाँ पे मिलाएँ इस तरह से, या फिर ये कोने इधर से ले लें। तो ये कोना हम यहाँ से इस तरह से रखेंगे इसे, फिर इस कोने को यहाँ पकड़ेंगे, हम इसे सिलेंगे। अब यहाँ से सिलते हुए यहाँ जाएँगे। देखिए इस तरह से सिलते हुए यहाँ तक आना है हमें। तो चलिए सिल लेते हैं, फिर दिखाते हैं। तो देखिए इसकी सिलाई हो गई। अब इसे सीधा कर लेते हैं हम इस तरह से। सीधा करने के बाद अब देखिए इसे इस तरह से रखेंगे हम। दोनों ही पट्टी मैंने बराबर सी हुई थी, बनाई हुई थी। अब देखिए यहाँ पे एक हम यहाँ पे ले लेंगे डोरी, जो आप क्रोशिया से बना सकते हैं इस तरह से। तो मैंने क्रोशिया से बना के रखा हुआ है। अब इसे इस तरह से फोल्ड करना है हमें। फोल्ड करने से पहले हमें इसके अंदर डोरी डालेंगे हम। इस तरह से डोरी डाल लेना है हमें, ऐसे रखना इसे डोरी डालते हुए। अब देखिए क्या करना है हमें, ये भाग पे हम इस तरह से रखेंगे, इसे फोल्ड किया, ये फोल्ड किया हुआ भाग यहाँ पे रखेंगे हम ऐसे। पहले यहाँ से हम सिलना शुरू करेंगे। अब इसे पकड़ते हुए हमें क्या करना है, यहाँ तक सिलना है। इसे इस तरह से सिलते हुए साइड से पकड़ते हुए एक, दो और ये तीन, तीनों को साथ में पकड़ते हुए हम इस तरह से सिलेंगे। यहाँ तक सिलते हुए लाना है हमें, यहाँ तक सिलते हुए लाएंगे हम। तो चलिए इस तरह से सिल लेते हैं, तीनों को एक साथ पकड़ते हुए सिलेंगे यहाँ तक। तो देखिए एक भाग हमने यहाँ से यहाँ तक सिल लिया, दूसरा भाग इस तरह से खींचते हुए हम यहाँ तक ला के हम सिलेंगे। जहाँ हमने इसे सिला है यहाँ तक ला के सिलना है हमें, ऐसे करके रखेंगे। ऐसे पकड़ते हुए हम खींचते हुए यहाँ तक इसे सिलाई करना है। तो चलिए इस तरह से हम यहाँ से यहाँ तक इसे फिर से सिलते हुए यहाँ तक लाएंगे, उसके बाद दिखाते हैं आपको। तो देखिए इधर से हमने यहाँ तक सिल लिया और इधर से यहाँ तक। अब इसे सीधा करेंगे, ये जो भाग है इसे ऊपर कर देंगे हम इस तरह से।
ये पीछे चला जाएगा भाग हमारा और ये आगे, और इस तरह से डोरी को आप इस तरह से टाइट करके बाँध भी सकती हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा खूबसूरत सा एक सॉक्स बन के रेडी हो गया। और कितना आसान भी है इसे बनाना, इसे कोई भी बना ले, जो बुनाई कर रही है महिलाएँ वो भी इसे बना लेंगी। तो देखिए किस तरह से ये लुक आएगा। नीचे की साइड से ऐसा लगेगा ये, एड़ी के भाग में कुछ इस तरह से ये दिखेगी। आगे से देखिए ऐसे, यहाँ पे डोरी को इस तरह से बांध लेंगे। तो उम्मीद कर उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगा हो। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं फिर कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you.